नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar Study Point पर। दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा। दोस्तों, इसके बाद हम बात करेंगे आज जारी होने वाली विज्ञप्ति के बारे में और उससे पहले बात कर लेते हैं जो बी एड टी टी प्रशिक्षित बेरोजगार भड़के। दोस्तों, छब्बीस सौ पदों पर शिक्षकों की भर्ती होनी है और राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय शिक्षण संस्थान एन आई ओ एस से diploma elementary education DElEd course करने वालों को शिक्षक भर्ती में शामिल किए जाने पर बी एड टी टी प्रशिक्षित बेरोजगारों ने नाराजगी जताई है। बेरोजगारों का कहना है कि अगर ऐसा हुआ तो इसको विरोध में आंदोलन शुरू किया जाएगा। और शिक्षा मंत्री का कहना है कि नियमावली और कोर्ट के आदेश का पालन कराए हुए अधिकारियों को शीघ्र शिक्षकों की भर्ती के आदेश दिए हैं। और प्रदेश में दोस्तों जो शिक्षकों की भर्ती होनी है वो छब्बीस सौ से छब्बीस सौ से अधिक पदों पर ये भर्ती होनी है शिक्षकों की। तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है, लेकिन यहाँ पर अब ये देखने वाली बात होगी कि अब एन आई ओ से जिन्होंने किया इनके लिए अब क्या होता है। तो फॉरेस्ट गार्ड का दोस्तों रिजल्ट आ गया था और उसके बाद छः सितंबर को रिजल्ट आ गया था और उसके बाद अब दोस्तों आयोग ने दस्तावेज सत्यापन के लिए बुलाया है। फॉरेस्ट गार्ड भर्ती में दस्तावेज सत्यापन 28 सितंबर से होना है। प्रदेश में फॉरेस्ट गार्ड भर्ती के तहत प्रमाण पत्रों का सत्यापन 28 सितंबर से शुरू होने जा रहा है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने इसकी सूचना जारी कर दी है। आयोग के सचिव संतोष बड़े ने बताया कि फॉरेस्ट गार्ड के तहत 28 सितंबर से 11 अक्टूबर तक अभिलेख सत्यापन होगा। अब दोस्तों इसमें क्योंकि सौ सौ करके बुलाया है, जैसे टॉप सौ रैंक हैं तो उनका एक दिन हो गया, फिर सौ से लेके दो सौ तक फिर उनका एक दिन, तो इस तरह से बताया है। जैसे बीच में दो अक्टूबर है तो उस दिन नहीं होगा, और जैसे किसी दिन संडे पड़ जाएगा तो उस दिन नहीं होगा, और बाकी जिस दिन छुट्टी होगी उस दिन नहीं होगा, बाकी लगभग इतने दिन बुलाया है। और दूसरा आयोग ने कनिष्ठ अभियंता सिविल पशुधन प्रसार अधिकारी और निरीक्षक रेशम भर्ती की भी दूसरी सूची जारी कर दी है और इनका सत्यापन भी तीस सितंबर को होगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों जो आज आने वाली विज्ञप्ति के बारे में। एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञापन संख्या इतना इतना भूतत्व एवं खनिकर्म इकाई उद्योग निदेशालय समूह ग परीक्षा 2021 खान निरीक्षक मानचित्राकार सर्वेक्षक प्राविधिक सहायक रसायन प्राविधिक सहायक भू भौतिकी प्राविधिक सहायक भूविज्ञान एवं पुस्तकालयाध्यक्ष के 26 रिक्त पदों पर सीधी चयन हेतु दोस्तों 26 पोस्टों की संख्या होने वाली है। बाकी जैसे विज्ञप्ति आ जाएगी तब मैं एक बार फिर से पूरी विज्ञप्ति आपके सामने लेके आऊँगा और विज्ञप्ति आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। भर्ती द्वारा चयन हेतु विज्ञापन की शर्तानुसार पात्र अभ्यर्थी आपको इस साइट पर जाकर आवेदन करना होगा और 11 सितंबर यानी कि आज से ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं, किए जा रहे हैं। प्रश्नगत विज्ञापन से महत्वपूर्ण तिथियां निम्नवत है। दोस्तों विज्ञापन प्रकाशन की तिथि आज हो जाएगा और जैसे ही आ जाएगा तुरंत मैं आपके सामने विज्ञप्ति लेके आऊँगा। और उसके अलावा यहाँ पर दिया जो ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि है वो एक अक्टूबर 2021 रखी गई है।
और दोस्तों जो कल प्रवक्ता में यूकेपीएससी में दोस्तों छोटी छोटी गलतियाँ भारी पड़ जाती हैं और कल लगभग 130 के आसपास अभ्यर्थियों को बाहर कर दिया गया है उनके शुल्क ना जमा करने के कारण प्रवक्ता में, जबकि उन्होंने प्री एग्जाम भी निकाला हुआ था। फाइनल सिलेक्शन के बाद भी बाहर हो सकते हैं अगर कुछ गलतियाँ अगर की होती है तो आयोग बिल्कुल माफ़ नहीं करता है। और समस्त आवेदन पत्र के प्रिंट आउट के बाद समस्त अभिलेखों की स्व हस्ताक्षरित छाया प्रति आयोग कार्यालय में उपलब्ध कराने की अंतिम तिथि 18 अक्टूबर है। वो अलग बात रहती कि डेट बढ़ जाती कभी कभी किसी में, और बाकी आपको जब तक आयोग ने डेट दी अठारह अक्टूबर तो इससे पहले ही जमा करना है। फिर कोई फॉर्म नहीं भरा तो फिर उनका अभ्यर्थन वैसे निरस्त हो जाएगा। तो पहले ही दोस्तों जब जो डेट मिली रहती है आयोग की तरफ से उसमें ही आपको कर लेना चाहिए, और बाकी डेट बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी फिर वो बात की बात है। बढ़ जाती तो अच्छी बात है, नहीं बढ़ती तो फिर अभ्यर्थन जैसे कि उसमें उनका अभ्यर्थन निरस्त कर दिया गया। ऑनलाइन आवेदन करने के समय उत्पन्न समस्या हेतु अभ्यर्थी इस पर जो ये मेल दिया हुआ है ईमेल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है आज की जानकारी, और बाकी जैसे विज्ञप्ति आ जाएगी तो आपके सामने विज्ञप्ति लेके आऊँगा। तो thank you friend, thank you so much. मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में।